हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ कोई रेसिपी नहीं शेयर कर रही हूँ। आज मैं शेयर कर रही हूँ रसोई घर में काम आने वाली बहुत ही ज़रूरी मसाले, जिनके लिए हम कई बार मार्केट में घूमते रहते हैं, हमें नहीं मिलती है और ऐसी कोई रेसिपी अगर बनानी हो जिसमें इसकी ज़रूरत हो तो वो फिर स्वाद उसके बिना ही हमें बनाना पड़ता है। तो चलिए आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तीन तरह के ऐसे पाउडर जो कि किचन में होने ही चाहिए। अगर आपके किचन में नहीं है तो ज़रूर बनाइए। सबसे पहला मैं बना रही हूँ पुदीना। पुदीना के ये पत्ते मैंने बहुत सारे तोड़ के सुखा लिए और सुखाने के बाद इसके आवाज़ आप सुनिए कि कितनी ये सूख के कुरकुर हो गई है। बिल्कुल ही इसको जब दबाएंगे तो एकदम पापड़ की तरह इसकी आवाज़ होनी चाहिए। इसको मैंने खूब अच्छे से धूप में सुखाया है, दो से तीन दिन मैंने सुखाया है। आप चाहें अगर तेज़ धूप है तो एक दिन में भी ये सूख जाता है। वैसे साधारणतया ये आप अगर पंखे की हवा में इसको छोड़ देंगे पूरी रात फैला के तो भी ये इस तरह से सूख जाएगा। तो ये सूख चुका है। अब इसका बनाना है हमें पाउडर। और पुदीना का पाउडर बनाने का आप कहेंगे कि क्या मतलब है, पुदीना का पाउडर बना के क्या करेंगे, लेकिन अगर पुदीना के पाउडर आप नहीं रखेंगे तो हर वक्त आपको ताज़े पुदीना के पत्ते नहीं मिलते हैं अक्सर, हाँ, और आजकल के समय में आपको तो और भी नहीं मिलेंगे। तो शिकंजी आप कैसे पिएंगे या कि कोई चटनी आप कैसे बनाएंगे। तो बिना पुदीने की कोई भी चटनी अच्छी नहीं लगती और ना शिकंजी ना शरबत। तो चलिए इसको मैंने पीस लिया। एकदम साफ सुथरे किसी शीशे के बर्तन में इसको हम भर के रखेंगे। शीशे के बर्तन इसलिए कह रही हूँ कि किसी शीशे के बर्तन में थोड़ा मॉइस्चर कम होता है, उसको एकदम साफ़ सुथरा धो के अगर आप रखेंगे तो ये पाउडर आपका साल भर तक टिका रहेगा। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये एक पाउडर हो गया जो कि बहुत ही ज़रूरी है। दूसरा जो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ, अक्सर हाँ आप सुनते होंगे कि aamchoor Powder, ये aamchoor Powder क्या होता है, कैसे बनाते हैं इसको। बहुत लोगों के मन में ये सवाल होता है कि aamchoor Powder मतलब कैसे बनता होगा, क्योंकि वो काफ़ी खट्टी होती है। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ पे लिए हैं काफ़ी सारे आम। मैं सभी आमों का बनाने वाली हूँ क्योंकि मौसम अच्छा है, धूप भी अच्छी है, तो मैंने सोचा साल भर के लिए इसको बना के स्टोर कर लूँ। और aamchoor Powder अक्सर हाँ किसी भी चीज़ में, जैसे आप चाट मसाला डालते हैं उसी तरह से कुछ कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जिसमें aamchoor Powder डालना बहुत ज़रूरी होता है। और अक्सर हाँ हमारे पास कई बार अगर ख़त्म हो जाती है तो फिर हम नहीं मिलने की वजह से बिना पाउडर के ही बनाते हैं, aamchoor Powder के। तो आज मैं आपको बता देती हूँ, आम का सीज़न है, आप फटाफट आम लाइए, धूप भी अच्छी निकल रही है। और इस तरीके से आम को छील के, और इसके लिए जो आम चाहिए होता है एकदम गुदा वाले आम, जो बड़े वाले होते हैं ना, इसको हम लोग कहते हैं शायद मालदा, और आप लोग क्या बोलते हैं पता नहीं, लेकिन ये बड़े वाले आम होते हैं, इसमें गुद्दा काफ़ी होता है और खट्टी भी बहुत होती है। तो इसी आम को हम कुछ इस तरीके से काट लेंगे। इसके और भी पतले जो पीसेज हैं वो काटने हैं आपको, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना, नहीं तो ये धूप में सूखेगा नहीं। और पुदीना का तो ये था कि वो अगर आप रात भर आप छोड़ देंगे तो वैसे भी सूख जाएगा, लेकिन इसको आपको धूप में ही सुखाना है और धूप अच्छी खासी होनी चाहिए, क्योंकि धूप अगर तेज़ नहीं पड़ेगा तो ये थोड़ा सा काला पड़ जाता है। तो कई बार होता है कि कई लोगों के आप देखते होंगे कि ये अमचूर जो होता है, आम का जो हम सुखा के रखते हैं वो काला रहता है। अब मैं तीसरा और बहुत ही बहुत ही ज़रूरी चीज़ आपको बताने जा रही हूँ। इसको बना करके रख लेना किचन में, बहुत आराम मिल जाएगा आपको। अगर कोई भी सब्ज़ी बना रहे हैं तो आपको इसको बना लेने से ये होगा कि जब भी ज़रूरत होगी, अगर नहीं मन है प्याज पीसने का या काटने का, तो आप थोड़ा सा दो चम्मच या एक चम्मच आप डाल देंगे तो आपका वो सब्ज़ी बहुत ही अच्छा बन जाएगा। यहाँ पे मैंने दो किलो प्याज लिए थे और दो किलो प्याज को खूब अच्छे से धो के काट के और इसको पानी जिस तरीके से मैं सुखा रही हूँ एक किसी साफ़ तौलिए में डाल के और उसको अच्छे से उसका पानी हटा देना है, क्योंकि इसमें अगर पानी रह जाएगा तो प्याज वैसे भी बहुत मॉइस्चर होता है उसके अंदर, वो थोड़ा गीला होता है, तो इसलिए उसको खूब अच्छे से आप पहले सुखा लें। उसके बाद इसको कुछ पीसेज में, मतलब थोड़े पतले वाले पीसेज में आप चाहें तो इसके जो पीछे वाले जड़ है उसको हटा दें। मैं इतना ज़रूरी नहीं समझती उसको हटाना, क्योंकि बाद में वो अपने आप ही अलग हो जाएगा। और इन सबको ऐसे कुछ पतले पतले स्लाइसेज में काट के आपको रख लेने हैं। तो मैं बता रही हूँ प्याज का पाउडर बनाने का तरीका। प्याज का पाउडर बना लेने से बहुत ही आसान होता है। जब भी हम कोई पास्ता बनाते हैं या कोई भी जैसे नूडल्स बनाते हैं या कोई ऐसी सूखी सब्जी बनाते हैं तो उसमें आपको प्याज का अगर पाउडर आपके पास है तो बहुत आसानी हो जाती है। ये बना करके रख लें। और कभी-कभार जैसे कोई सब्जी है जिसमें हमें मसाला पीसने का मन नहीं हो रहा है तो आप इस पाउडर को डाल सकते हैं। तो चलिए इस प्याज को मैंने क्या किया है कि खूब हाथ से इसको थोड़ा सा मसल दिया है, जिससे इसकी जो परतें हैं ना वो खुल जाएंगी। परतें खुल जाएंगी जिससे क्या होगा, सूखने में आसानी हो जाएगी। और इसको भी हमने एक थाली में पलट लिया है। थोड़ी बड़ी थाली लें, उसको अच्छे से एकदम पतले लेयर में इसको फैला दें और उसके बाद इसको हम सुखाएंगे धूप में। इसको भी धूप में ही सुखाएंगे क्योंकि नॉर्मल छाँव में, जैसे घर के छाँव होते हैं या पंखा होता है, उस हवा में ये नहीं सूखेगा। तो इसको अच्छे से खूब बड़े से बर्तन में रखें। मैं यहाँ पे दो बर्तन में रख रही हूँ और दोनों को खूब अच्छे से पतले लेयर में कुछ इस तरीके से फैला दूँगी, जिससे इसमें धूप ऊपर और नीचे दोनों तरफ से आए। धूप अभी अच्छी है, इसीलिए मैं सावड़े पाउडर जो सिखा रही हूँ आपको, वो इसीलिए सिखा रही हूँ कि आप इसको इस तरीके से बना के रख लें, आपको बहुत आसानी हो जाएगी, किचन में हर काम आसान हो जाएगा। चलिए इसको मैं कुछ इस तरीके से ढक के पतले तौलिए से और सूखने के लिए धूप में डाल दूंगी। धूप अच्छी होनी चाहिए, अगर धूप थोड़ी भी कम है तो आप ना बनाएं ऐसी चीज़ें, क्योंकि ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर आम जो हमने सूखने डाले थे, तीन दिन हो गए, उसको मैंने सुखा लिया। इसकी आवाज़ आप सुन सकते हैं जो किस तरह की आवाज़ है, बहुत ही कुरकुरी हो गई है। अब इसको हम क्या करेंगे, पीस लेंगे। यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आपने आम के पीसेस थोड़े मोटे काटे ना, तो फिर ये आम सूखने में आपको बहुत परेशानी कर देगा, इसलिए हमेशा पतले पतले लेयर में काट के उसको रखें। यहाँ पे लेंगे मिक्सी के लिए ग्राइंडर जार, और जार में इसको डाल के फिर इसको हम पीस लेंगे। तो इसका पाउडर देखिए बन के तैयार हो गया। अभी मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कि किस तरीके का पाउडर बना है। तो ये देखिए हमारा aamchoor Powder बन के तैयार हो गया। लेकिन अभी आपको इसमें कुछ दाने नज़र आ रहे होंगे जो कि थोड़े मोटे हैं। तो ये इसलिए है क्योंकि ये एक बार में आपका बहुत ज़्यादा महीन नहीं पीस पाएगा। इसको आपको दो से तीन बार पीसना पड़ेगा बारी बारी से, क्योंकि ये काफ़ी मोटी दरदरी सी पीस जाती है। आप भी पीस के देखेंगे तो कुछ इसे इसी तरीके से पीसेंगे और इसी तरीके से आपका बन के तैयार होगा। मैं अपने वीडियोज़ में कुछ भी गलत नहीं बताती हूँ, जो भी बताती हूँ बिल्कुल सही रिव्यू बताती हूँ। बहुत सारे लोग वीडियो में कुछ भी सही इतना नहीं बताते, जिसकी वजह से आपकी रेसिपी नहीं बन पाती सही से, और फिर आप परेशान होते हैं कि फ़लाँ जो किचन वाले थे उन्होंने बहुत अच्छे से बनाया था लेकिन हमारा नहीं बना। वो इसीलिए नहीं बनता क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं बताया जाता। मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, इसमें मोटे दाने निकलेंगे और इसको आपको अच्छे से एक से दो बार में पीसना पड़ेगा। एक बार में ये बहुत महीन नहीं निकलेगा, इसको अच्छे से आपको पीसना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका पाउडर अच्छे से तैयार होगा। चलिए मैं इसको फिर से दोबारा पीसती हूँ और कुछ जो मैंने छन्नी से छान लिए हैं वो आपको प्लेट में दिख रहे होंगे। तो ये देखिए एक बिल्कुल ही महीन बारीक सी एक अमचूर का पाउडर तैयार हो गया। और इसको आप चख के देखेंगे तो ये इतनी खट्टी है कि मैं बता नहीं सकती। मैं थोड़ा सा चख के देखी थी, बहुत ही खट्टी है और ये साल भर टिक सकती है। लेकिन इसको आप अभी एक दो दिन और अगर धूप में इसको रख देंगे थोड़ी थोड़ी देर के लिए तो ये बहुत सही हो जाएगा, इसका पूरा का पूरा पानी सूख जाएगा, मॉइस्चर इसका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप इसको किसी भी बोतल में भर के रख सकते हैं। चलिए मैं दोबारा से जो बचा हुआ पार्ट है उसको मैं पीस लेती हूँ और पीसने के बाद छान के और फिर मैं एक कटोरी में डाल देती हूँ।
और इसको कटोरी में ऐसे ही दिखा रही हूँ मैं, लेकिन बाकी मैं इसको किसी बड़े बर्तन में या कोई शीशे के बाउल में इसको भर के, बर्तन में भर के और फिर इसको स्टोर करूँगी। तो स्टोर करके ज़रूर इसको रखें और ये किचन की एक बहुत ही ज़रूरी चीज़ आपकी बन के तैयार हो गई। चलिए अब मैं प्याज का दिखा रही हूँ। प्याज भी सूख के बिल्कुल तैयार हो गया। तो अब इसको हम क्या करेंगे, इसे भी सेम तरीके से इसको पीसेंगे, लेकिन प्याज को सूखने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इसको आप तीन दिन से चार दिन तक इसको सुखाइएंगे तभी ये आपकी अच्छे से पीस पाएंगे, नहीं तो अगर आपने कम धूप लगाया तो ये अच्छे से नहीं पीस पाएगा और आपका मसाला ख़राब हो सकता है। तो इसको खूब, क्योंकि ये प्याज है, प्याज में वैसे भी मॉइस्चर बहुत रहता है, तो इसको ज़रूर अच्छे से पहले सुखा लें, उसके बाद ही आप इसको पीसें। आपको लगे कि दो से तीन दिन में नहीं हुआ है तो दो चार दिन और एक्स्ट्रा लगा के धूप इसको सुखा लें और उसके बाद इसको फिर इसका पाउडर बना लें। तो देखिए मैंने इसका पाउडर बना लिया और कुछ इस तरीके का एक बहुत ही खूबसूरत सा कलर लेके इसका पाउडर तैयार हो गया। इसको पीसने के बाद इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर हो गया है, ये थोड़ा सा पानी जैसा हो गया है। तो इसको मैं अभी एक दो दिन और हवा में इसको रखूँगी, घर के ही जो रूम टेम्परेचर है पंखे की हवा में किसी जगह पे रख दूँगी, जिससे कि इसमें जो पानी जैसी जो आपकी दिख रही है वो सूख जाएगा और ये प्याज का पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। तो प्याज का पाउडर आप बना के घर में रख लीजिए। ये इतना ज़रूरी चीज़ है कि मैं क्या बताऊँ, जब भी आप कोई भी चीज़ें बनाएंगे तो आपको इसमें ये काम आ सकता है। चलिए इसका आपको मैंने सारी चीज़ें बता दी। अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं और भी चीज़ों की वीडियोज़ बना के आप लोगों को लेके आऊँगी। तो ये जो पाउडर है सारे के सारे, I hope कि आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए होंगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक आप लोग स्वस्थ रहें।